Hello friends, welcome to our channel CSE study. आज हम करने जा रहे हैं Windows structures. All the windows in the Windows XP, जितने भी विंडोज़ होती हैं Windows XP में हैव द सेम structure. उनका structure जो होता है दिखने का वे लगभग सेम होता है सबके लिए। जैसे कि इस फिगर में हम देखेंगे, ये हमारे पास डायग्राम है जो Windows XP के स्ट्रक्चर्स होता है, उनके एप्लीकेशंस का structure होता है। उसके लिए हम देखते हैं सबसे पहले ऊपर क्या होता है, कंट्रोल बॉक्स होता है, जहाँ पर उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का नेम लिखा होता है। जैसे अगर मैंने माई म्यूजिक ओपन किया तो माई म्यूजिक कहाँ पर मुझे लिखा हुआ मिलेगा, टाइटल बार के बाद क्या है यहाँ पर क्लोज का ऑप्शन है, मिनिमाइज और मैक्सिमाइज का ऑप्शन है। देन नीचे वाले अगर लाइन में अगर हम देखें तो कौन सा है यहाँ पर, file, edit, view, tool, help, जो ये सारे कमांड्स है ये किसके अंदर है, मेन्यू बार के अंदर है। नेक्स्ट हमारे पास कुछ कमांड्स भी हैं, जैसे बैक करना, फ्रंट आगे की तरफ मूव करना, फॉरवर्ड करना, सर्च करना, एड्रेस है, यहाँ पर हम व्यूज़ को चेंज कर सकते हैं। तो ये किसके अंदर आता है हमारे पास, टूल बार में। टूल बार के बाद नीचे क्या है, एड्रेस बार है, जहाँ पर हम क्या करेंगे, पाथ को सेट करते हैं। जैसे जैसे हम आगे विंडोज़ जो हमारे पास ओपन हो रही हैं, वो कौन सी कौन सी विंडो किसके बाद ओपन हुई वो कौन रिकॉर्ड रखेगा हमारे पास, एड्रेस बार रिकॉर्ड रखेगा। अब इसके लास्ट में अगर हम देखें बॉटम में, यहाँ पर स्टार्ट बटन है, टास्क बार दिख रहा है। टास्क बार के बाद ऊपर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ स्टेटस बार दिख रहा है कि हमने कितने वर्ड्स लिखे हैं, कितना बाइट का स्पेस है इसके अंदर। स्क्रॉल बार दिख रहा है, अगर हमारे पास ज़्यादा है क्वांटिटी में, फोल्डर में अगर ज़्यादा स्पेस है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको स्क्रॉल करके देख सकते हैं। ऊपर नीचे वाला स्क्रॉल भी हो सकता है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों टाइप के हमारे पास बार हो सकते हैं। ये हमारे पास क्या है, एरिया है जहाँ पर हमें फोल्डर्स दिखेंगे। लेफ्ट साइड में हमारे पास कुछ, हमारे पास कमांड्स हैं, जैसे प्ले ऑल की कमांड है, अगर मैंने माई म्यूजिक ओपन करा है तो स्टॉप करना है म्यूजिक को, सीडी में कॉपी करना है, एक्सेट्रा कमांड्स दे रखी हैं। तो ये था हमारा पर्टिकुलर structure. अगर हमने किसी भी विंडोज़ को ओपन किया हुआ है उसके लगभग यही structure होता है। जैसे जैसे वर्जन चेंज होते रहते हैं थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है, लेकिन पर्टिकुलर मेन जो मोटे structure होता है वो यही होता है। डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल में देखेंगे कि कौन सा हमारे पास कौन सा फोल्डर ऐसा है और किस फोल्डर को कौन सा सब फोल्डर कंटेन कर रहा है। तो फर्स्ट है हमारे पास टाइटल बार। टाइटल बार में क्या आता है, it contain the name of the folder. Title bar क्या करेगा, फोल्डर के नेम को कंटेन करेगा। जैसे मैंने आपको बताया कंट्रोल बॉक्स में जो आता है उसमें टाइटल बार में फोल्डर का नेम होगा। You are working with this and the name of the open document, और उस डॉक्यूमेंट का नेम होगा जिस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को आपने उस पर्टिकुलर फोल्डर में, उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में ओपन कर रखा है। The windows can be are moved around the window desktop. Windows कहाँ पर मूव कर जाएगी, विंडो के डेस्कटॉप पर मूव कर जाएगी, हमें डेस्कटॉप पर देखने को मिलेगी using the title bar. Title bar में जैसे मैंने माई म्यूजिक को ओपन कर रखा तो माई म्यूजिक मुझे कहाँ मिलेगा, टास्क बार में मिल जाएगा। The top right corner of the three buttons, जैसे हम विंडो के टॉप के राइट साइड में देखेंगे तो हमारे पास थ्री बटन्स मिलेंगे हमें, क्लोज का, मैक्सिमाइज और मिनिमाइज का। अब मैक्सिम मिनिमाइज का बटन क्या करता है, it is use to shrink the windows in the icon. मतलब पूरी विंडो खुली हुई है, उस विंडो को मैंने एक छोटे से आइकन में क्लोज करना है तो मैं क्या करूं, मिनिमाइज का ऑप्शन दे दूं।
Which can be seen on the task bar, जो टास्क बार पे मुझे दिखेगा श्रिंक होने के बाद। To open simply click it. अगर इसे मैं फर्दर वापस से ओपन करना चाहूँ मिनिमाइज करने के बाद दोबारा से अगर मुझे ओपन करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपल क्लिक करना पड़ेगा उस पर। मैक्सिमाइज का ऑप्शन क्या है, श्रिंक है, अगर है हमारे पास एप्लीकेशन की विंडो श्रिंक है तो हम उसको क्या कर सकते हैं, बड़ी विंडो में भी चेंज कर सकते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, मैक्सिमाइज बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन कौन सा होता है हमारे पास, क्लोज बटन होता है, जिससे हम पर्टिकुलर रनिंग एप्लीकेशन को क्या कर सकते हैं, परमानेंटली क्लोज कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन है हमारे पास रिस्टोर का। जब भी हम किसी भी एप्लीकेशन को मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करते हैं विंडोज को, तो मैक्सिमाइज का और मिनिमाइज का बटन चेंज होकर क्या बन जाता है, रिस्टोर का बटन बन जाता है। It helps to change the window back to the previous size. ये क्या करता है, हमें हेल्प करता है जिससे हम विंडो को प्रीवियस साइज में, जिससे पहले साइज था, अगर छोटी थी तो बड़ी में, अगर बड़ी है तो छोटी में चेंज करने के लिए हेल्प करता है। सेकंड हमारे पास है मेन्यू बार। मेन्यू बार में क्या होता है, it is located under the title bar. Menu bar कहाँ पे होगा, टाइटल बार के नीचे अंडर में रिलेट करेगा। इसके अंदर क्या होगा, कुछ पुल डाउन मेन्यूज होंगे, जैसे फाइल का ऑप्शन है, टूल है, हेल्प है, व्यू है। तो ये सारे क्या है मेरे पास मेन्यूज हैं, जो कहाँ पर लाई करते हैं, मेन्यू बार में under the title bar. The currently active windows, clicking on the menu bar में जैसे आप किसी भी मेन्यू पे क्लिक करोगे उसके अंदर भी कुछ पर्टिकुलर आगे डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन होगा। जैसे फाइल पे अगर आप क्लिक करोगे तो फाइल के अंदर पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, कॉपी का है, कट का है, पेस्ट करने का है ऑप्शन, सेव करना है, सेव एज करना है, या किसी और अलग से फाइल को मैंने ओपन करना है। तो ये सारे कमांड्स मुझे कहाँ मिलेंगे, फाइल में। फाइल कहाँ पर है हमारे पास, मेन्यू बार में। If you find an option that is grey और lighter colour, it mean that not possible to select at the moment. मतलब जैसे कलर चेंज हो रही है विंडोज के, हम विंडो का कलर चेंज नहीं कर सकते। टूल बार क्या है नेक्स्ट में हमारे पास, it is a contain icon. Tool bar क्या करता है, आइकन को कंटेन करता है और the most often use command, मतलब जो ज़्यादातर कमांड्स यूज हो रही हैं उनको टूल बार में कनेक्ट करके रखता है। जैसे, अ, अंडू की कमांड होगी, रेडू की कमांड है, सेव करना है हमें, तो ये क्या है, फ्रिक्वेंटली यूज होने वाली कमांड्स हैं, तो इसको ये कहाँ पर रखेगा, टूल बार में। That can be execute immediately, ताकि हमें वेट ना करना पड़े, हम उस पर्टिकुलर कमांड को इमीडिएटली रन कर सकें। This command can also be executed from the menu bar. इस कमांड को हम कहाँ पर एग्जीक्यूट कर सकते हैं, टूल बार के अलावा मेन्यू बार से भी एग्जिट कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फोर्थ है हमारे पास एड्रेस बार। एड्रेस बार में क्या होता है, the address bar is a special tool bar with an input file and a go button. Address bar में क्या है, एक ऐसा टूल बार है जहां पर हम इनपुट कर सकते हैं एंड गो के बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। When you type an address, जब भी आप किसी भी पर्टिकुलर फाइल का या वेबसाइट का एड्रेस आप उसके अंदर एंटर करोगे, नेम ऑफ द फाइल और the path of folder, press the enter key. वो कुछ भी हो सकता है, या तो आप उस पर्टिकुलर प्रोग्राम का नेम एंटर कर रहे हो या उसका पाथ दे रहे हो कि यहाँ पर जाकर वो फोल्डर सेव है।
जैसे आप उस पर एंटर करोगे तो एड्रेस बार क्या करेगा, उसके लिए रिस्पॉन्ड करेगा। अगर उसको वो मिल जाएगी फाइल, पर्टिकुलर फाइल या फोल्डर मिल जाएगा तो वो आपको शो कर देगा। अगर नहीं मिलेगा तो क्या लिखेगा वो, no particular match is found, कि कोई भी ऐसा मैच फाउंड नहीं हुआ, ऐसे इस नाम से कोई भी फाइल नहीं है। Depending on the location will respond on the many ways, अलग अलग तरीके से रिस्पॉन्ड करता है। किसके ऊपर डिपेंड करता है वो, उसकी लोकेशन पे कि एड्रेस बार हम कहाँ पर रन कर रहे हैं, और योर सिस्टम सेटिंग, और आपकी सिस्टम सेटिंग पे ये डिपेंड करता है कि एप्लीकेशन मतलब एड्रेस बार जो हमारे पास वो किस वे से हमें रिस्पॉन्ड करेगा। नेक्स्ट है हमारे पास स्क्रॉल बार। अब स्क्रॉल बार क्या करता है हमारे पास, sometime the complete work done, कई बार क्या होता है हमारे पास सारा वर्क डन हो जाता है, तब क्या होगा, exceed the limit of the screen, screen की लिमिट तो उतनी है, अगर मुझे उससे नीचे जो हमारे पास डेटा है उसको एक्सेस करना है तो हम कैसे करेंगे, स्क्रॉल बार की हेल्प से करेंगे। वर्टिकल स्क्रॉल बार होता है हमारे पास और हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार होता है। नेक्स्ट है हमारे पास स्टेटस बार। स्टेटस बार का क्या काम होता है, it gives the information to the user. Status bar क्या करेगा, इंफॉर्मेशन देगा यूजर को डिपेंडिंग अपॉन द विंडो, जो विंडो पे डिपेंड करेगी, that is open at the time, जो उस टाइम पर उसने ओपन कर रखा होगा। अब जैसे मैंने एम एस ऑफिस ओपन कर रखा है, उसके अंदर मेरे पास मैंने कितने वर्ड्स लिखे हैं तो वो मुझे कहाँ पर शो करेगा, स्टेटस बार में शो करेगा। Depending on the windows it is open at the time, वो किसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो हमें कौन सी इंफॉर्मेशन देगा, उसकी विंडोज पे डिपेंड करता है कि हमने किसकी विंडो को, किस एप्लीकेशन की विंडो को ओपन किया है। This bar is not shown by default in XP. By default ये हमें स्टेटस बार जो है वो ओपन होकर नहीं मिलता, इसको हमें क्या करना पड़ता है, सेटिंग में जाकर ओपन करना पड़ता है। You can activate और deactivate it from the menu viewer. The menu में जो आपके पास व्यू का ऑप्शन है उस पर जाकर आप इसको क्या कर सकते हो, एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कर सकते हो। व्यू पे जाओगे, व्यू पे जाने के बाद आपको क्या मिलेगा, स्टेटस बार का ऑप्शन मिलेगा। सेवन्थ है हमारे पास बॉर्डर फॉर रिसाइजिंग। अगर हमने अपनी विंडो को रिसाइज करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, a thin border appear around the window. एक थिन बॉर्डर मतलब एक पतला सा बॉर्डर है जो हमें विंडोज के साइड में दिखता है, which can be use to resize the current window, जो हमें क्या करेगा, हेल्प करेगा पर्टिकुलर करंट विंडो को रिसाइज करने में। To resize the current window just place the pointer on the border. अगर मुझे इस पर्टिकुलर विंडो को रिसाइज करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिर्फ उसके बॉर्डर पे जाकर अपना जो पॉइंटर है, माउस का जो पॉइंटर है, उसको क्या करना पड़ेगा, बॉर्डर पर लेके जाना पड़ेगा विंडोज के और ड्रैग करना पड़ेगा। अगर मुझे उसको एक्सपेंड करना है तो आउटवर्ड में उसको मैंने लेकर जाना है, अगर उसको श्रिंक करना है तो उसको इनवर्ड में मैंने ड्रैग करना है। नेक्स्ट है हमारे पास कंट्रोल बॉक्स। कंट्रोल बॉक्स क्या होता है, it provide a menu that enable you to store. Control box हमें क्या देगा, प्रोवाइड करेगा मेन्यू जिसके अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, साइज, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज कर सकते हैं विंडो को। ये ऑपरेशन जो हम परफॉर्म करेंगे कंट्रोल बॉक्स में। इस वीडियो को समझने में अगर आपको कोई भी परेशानी आई है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।
वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें।